हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रितु और आप सभी का स्वागत है माय रेसिपीज़ की किचन में। आज हम बना रहे हैं बिल्कुल मार्केट स्टाइल जो बेकरी से आप लाते हैं चोको लावा केक, ये वही बना रहे हैं हम और घर पे बना रहे हैं तो हेल्दी हैं। तो चलिए बनाने के लिए शुरुआत करते हैं बिल्कुल market style choco lava cake. तो इसे बनाने के लिए डबल बॉयलर का यूज़ किया जाता है। नीचे एक गंजी में पानी बॉईल करने के लिए रखा हमने और उसके ऊपर रख दिया है एक दूसरा बाउल और इसको हम थोड़ा सा गर्म होने देंगे और जब ये अच्छे से गर्म हो जाता है इसमें डाल देंगे मक्खन। ये जो है ये सॉल्टेड बटर है, यानी अमूल जो बटर आता है मार्केट का वही हमने लिया है। और जब वो अच्छे से मेल्ट हो जाएगा इसमें डाल देंगे हम chocolate. तो यहाँ पे जो chocolate है ये डेढ़ सौ ग्राम हमने ली है और इसे कर लेना है अच्छे से मेल्ट। जब बॉयलर अच्छे से गर्म हो जाता है पानी तो ये जो ऊपर का बाउल है ये भी अच्छे से गर्म हो जाता है। तो हमने जैसी chocolate डाल दी है और बटर डाल दिया वो मेल्ट होने लग गया और ये अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब इसमें डाल देंगे हम दूध। तो यहाँ मैंने लिया है आधा कप दूध, जो हम नॉर्मल वाला दूध जो गर्म करके रखते हैं और रूम टेम्परेचर पे ठंडा करते हैं, ये वही दूध लिया है हमने। और इसमें डाल के इसे अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है। और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाता है फ्लेम ऑफ कर देंगे और बाउल को नीचे उतार लेंगे। तो यहाँ बाउल नीचे उतार लिया है और ये अच्छे से ठंडा कर लेना है हमें। ये जो chocolate जो हमने लिक्विड कर लिया है इसे बिल्कुल अच्छे से ठंडा कर लेना है। तो इसे ठंडा होने देते हैं और तब तक तैयार करते हैं बेकिंग की। तो यहाँ बेकिंग करने के लिए हमने ली है एक कढ़ाई और इसे पहले गर्म होने देंगे और इसमें डाल देंगे नमक। नमक डालने से जो टेम्परेचर होता है कढ़ाई के अंदर का ये इवनली बना हुआ रहता है, इसलिए हमने इसमें नमक डाल दिया है और नमक को अच्छे से फैलाएंगे और इसमें रख देंगे कोई भी जाली। तो यहाँ हमारे पास में जो जाली है हमने रख दी है और इसको ढक देंगे और अभी मीडियम फ्लेम पे इसे गर्म होने देंगे। तो हमने गर्म करने के लिए रख दिया है और यहाँ पे जो chocolate का बेस है वो भी ठंडा हो गया है। तो यहाँ ड्राई इंग्रेडिएंट पे हमने लिया है एक चौथाई कप मैदा लिया है और यहाँ ली है पाउडर शुगर और ये पाउडर शुगर हमने घर ही में तैयार की है। तो ये लिया है आधा कप और अब इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच कोको पाउडर। तो कोको पाउडर हमने इसमें डाल दिया है और अब डाल देंगे बेकिंग पाउडर। तो बेकिंग पाउडर लिया है आधा चम्मच और ये सारी चीज़ें हमने मेजर करके ली हैं और इन सबको कर लेंगे अच्छे से मिक्स। आप चाहे तो इसे छान भी सकते हैं। तो ये मिक्स अच्छे से हो गया है और chocolate भी हमारी ठंडी हो गई है। ये सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स अब इसमें ऐड कर लेते हैं और इसे कर लेंगे अच्छे से मिक्स। ये अच्छे से मिक्स होना चाहिए, इसमें लम्स बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। तो सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छे से हमने मिक्स कर लिए हैं। ये देख सकते हैं बैटर बिल्कुल लम्प फ्री है। और अब यहाँ पे हमने तीन एल्युमिनियम कप्स लिए हैं। तो ये एल्युमिनियम कप्स जो हैं जहाँ पे भी बेकिंग के प्रोडक्ट्स मिलते हैं वहाँ पे ये इजीली अवेलेबल होते हैं, तो वहाँ से आप इसे परचेस कर सकते हैं। और अभी चम्मच की मदद से हम इन कप्स में डाल देंगे बैटर।
तो जब आप बैटर डालते हैं तो बैटर को पूरे तरीके से भरना नहीं है कप्स में। ऊपर से कम से कम ये एक इंच या एक इंच के करीब ये रहना चाहिए खाली, क्योंकि हमने इसमें बेकिंग पाउडर डाल दिया है तो वो फूल कर ऊपर आता है और ऊपर से ओवरफ्लो हो जाएगा, इसलिए इसमें ऊपर खाली रखना बहुत ज़रूरी होता है। तो हमने इसमें जितना हमने फील करना था उतना कर लिया है और अब जो कढ़ाई है ये भी अच्छे से गर्म हो गई है और स्टैंड के ऊपर रख देंगे अभी हम एक प्लेट। तो यहाँ हमने प्लेट रख दी है और जो कप्स हैं उनको इसमें अरेंज कर लेंगे। तो यहाँ हमने तीनों कप्स रख दिए हैं और अभी इसे हम ढक देंगे और फ्लेम जो है ये मीडियम करेंगे और इसे हमें कम से कम 10 से 12 मिनट के लिए बेक करना है। तो इसे मीडियम फ्लेम पे रखना है और 10 से 12 मिनट बेक होने देते हैं। तो यहाँ 10 से 12 मिनट हो गए हैं, आप देख सकते हैं ऊपर जो है बिल्कुल एक हल्की सी क्रस्ट आ गई है। फ्लेम ऑफ कर लेते हैं और इसे नीचे उतार लेंगे। तो यहाँ हम देख सकते हैं ये ऊपर से जो क्रस्ट है बहुत अच्छे से आई है, बिल्कुल मार्केट जैसे बनते हैं वैसे ही बने हैं। तो बनके रेडी हो गए हैं हमारे चोको लावा केक। यहाँ आप देख सकते हैं स्टिक में जो है ये बहुत अच्छे से स्टिक हो गया है और ये मेल्टेड chocolate जो है वो अंदर रहती हैं, तो बिल्कुल परफेक्टली बने हैं market style choco lava cake. तो आपको ये रेसिपी कैसे लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। रेसिपी पसंद आती है तो नीचे लाइक का बटन प्रेस करना ना भूलें और और भी नई रेसिपीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.